फिन्वाडा के पांडुर्ना कज़वे में एतिहा से गोट मार मेला लगा जाम नदी के किनारे पर बसे सावर गाव और पांडुर्ना के लोगों ने नदी तट पर पहुँच कर धोल बाजे के साथ एक दूसरे पर पत्थर बरसाते हुए इस मेले को शुडू किया प्रशासन का प्रयास है कि इस बर सांकेतिक रूप से ही मेला हो हर साल की तरह पत्थर बाजी ना हो सुबह गोटमार मेले में सबसे पहले पलाश के पेड़ दूपी जंडे को पांडुर्ना और सावर गाव का विभाजन करने वाली जाम नदी में मजबूती से गाड़ दिया गया जिसके बाद सावर गाव और पांडुर्ना के इस मेले के प्रती आस्था रखने वाले महिला एवं पुरुष वर्ग ने पूजा अर्चना की इसके बाद पत्थर बाजी का खेल शुरू हो गया पोला पर्व से दूसरे दिन वर्षो पुरानी मानिता के आधार पर आयोजित होने वाला गोटमार मेला पूरे विश्व में अनोखा है मेले में पांडुरना सावरगाव दोनों पक्ष के लोग नदी के दोनों किनारों पर खड़े होकर एक दूसरे पर पत्थर बरसाते हैं इसमें दिन भर दोनों पक्षों के लोग एक दूसरे पर आमने सामने पत्थर बरसाते हैं, जिस से सैकडों लोग गंभी रूप से घायल होते हैं। इस बीट जिला कलेक्टर और पुलिस अधिक्षक और स्थानी प्रशासन के पूरे अधिकारी तैनात रही। गोटमार मेले में पुलिस बल लोगों की सुरक्षा और मेले को शांती से सम्पन कराने के लिए शहर के हर इलाके पर तैनात रहा। उलेखनीय हैं कि हर साल पुलिस वप्रशासन द्वारा गोटमार मेले में पत्थरबाजी रोकने की कोशिश की जाती है। इसके बावजूद इस परंपरा के नाम पर कई लोग घायल होते हैं. इसके नाम फ्ट्रेमीर इस मी सकति हैं. जो इंडिया स्विए स्किलाज स्किल्बेस बेस्थ प्राइब इस एक लीडिसम. आप देख रहे हैं दखल्यूल